Good morning students, welcome back to botany class. Cycas पढ़ रहे थे हम। साइकस में हमने मॉर्फोलॉजी कर लिया है और एनाटमी में हमने स्टेम, लीफ और रूट की एनाटमी पिछले वीडियोस में उसे भी कर लिया है। अब इस वीडियो में हम रिप्रोडक्शन पार्ट करेंगे और रिप्रोडक्शन के साथ-साथ male reproductive structure जो है वह किस प्रकार का होता है उसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे। सबसे पहले रिप्रोडक्शन जो है साइकस में वेजिटेटिव टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, जो कि बहुत common type of reproduction Cycas में है थ्रू बल्बिल्स। बल्बिल्स के द्वारा वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन साइकस में होता है। अब बल्बिल्स जो हैं वह कहाँ डेवलप होती हैं, वह जो आपको बताया दो प्रकार की लीव्स पाई जाती हैं साइकस में। एक तो होती है फोलिएज लीव्स और दूसरी होती है स्केली लीव्स। तो जो स्केली लीव्स हैं उसके एक्सल के अंदर बल्बिल्स जो हैं वो डेवलप होता है और वह ovule, oval type of structure है। ब्रॉड उसका बेस होता है, नीचे से चौड़ा होता है और एपेक्स जो है, ऊपरी सिरा जो है वह उसका सकड़ा होता चला जाता है। स्केली लीव्स जो हैं वह स्पाइरली अरेंज होती हैं और जो स्टेम होता है वह डॉर्मेंट होता है किसी भी बल्बिल के अंदर। बल्बिल का स्ट्रक्चर हम देखते हैं, ये देखिए, अगर हम सिंगल बल्बिल यहाँ देख रहे हैं तो इस प्रकार से स्पाइरली अरेंज्ड स्केली लीव्स हैं और फिर बाद में उनमें से ये circinate coiling venation, circinate venation आपको देख, दिख रहा है और इस प्रकार से फिर बाद में आपको ये फोलिएज लीव्स भी इसमें से निकलती हुई दिखाई दे रही है। तो जैसे ही यह बल्बिल स्टेम से अलग होता है, ये जर्मिनेट होता है और रूट्स फॉर्म करता है। रूट जब फॉर्म होगी तो रूट नीचे की तरफ ग्रो करेगी और लीव्स ऊपर की तरफ में ग्रो करेंगी और एक नया प्लांट डेवलप हो जाएगा। तो इस तरीके से स्केली लीव्स के एक्सेल में जो बल्बिल फॉर्म होता है वह डिटैच होके जब पौधे से अलग हो जाता है, मेन प्लांट से अलग हो जाता है, तो एक नया पौधा जनरेट करने में सक्षम होता है। बल्बिल का ये है कि अगर मेल प्लांट पे वह डेवलप हुआ है, साइकस के अंदर मेल और फीमेल प्लांट अलग-अलग होते हैं, मतलब कि डायोइशियस कंडीशन है, दोनों प्लांट अलग-अलग होते हैं। तो अगर बल्बिल मेल प्लांट पे बना है तो वह जर्मिनेशन के बाद मेल प्लांट ही बनाएगा, और अगर बल्बिल फीमेल प्लांट पे बना है तो जर्मिनेशन के बाद वह फीमेल प्लांट जो है वही बनाएगा। तो ये वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का एक टाइप आपको यहाँ पर बताया गया है। अब आते हैं हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पे।
सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जैसा कि अभी आपको बताया कि साइकस के अंदर कंडीशन डायोइशियस होती है। कहने का तात्पर्य है कि मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो हैं वो अलग अलग प्लांट पर बनते हैं। मेल प्लांट जो है वह मेल कोन या मेल स्ट्रॉबिलस डेवलप करता है और मेल स्ट्रॉबिलस या मेल कोन किसका बना हुआ होता है? माइक्रोस्पोरोफिल्स का बना हुआ होता है। जबकि फीमेल प्लांट जो है उसमें मेगास्पोरोफिल्स पाई जाती हैं, लेकिन वह कोन स्ट्रक्चर नहीं बनाता है। मतलब साइकस के अंदर फीमेल कोन नहीं पाया जाता है। मेगास्पोरोफिल्स जो है यहाँ पर लूजली अरेंज्ड होती हैं। तो मेल कोन जो है उसमें तो टर्मिनल पोजीशन पे जो एपेक्स है उसके ऊपर आपको कोन दिखाई देता है, लेकिन जो फीमेल प्लांट है उसमें आपको मेगास्पोरोफिल्स प्रेजेंट होती हैं, वो दिखती हैं और वह सक्सेशन में मतलब लाइन से आप कह सकते हो लीव्स के टॉप पर या लीव्स जो है, जो ऊपर लीव्स हैं उन पे वहाँ पर उस टाइम पे आपको दिखाई देती है। कहने का तात्पर्य ये है कि वो लूजली अरेंज्ड होती हैं, मतलब कोन स्ट्रक्चर नहीं बनाती हैं। कॉम्पैक्ट एक जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है वह मेल कोन का ही दिखाई देता है। तो अगर आपका कहीं साइकस पे कोन दिखाई दे रहा है, कोन स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हैं, इसका मतलब वह प्लांट मेल प्लांट है साइकस का। और अगर कोन नहीं है वहाँ पर, स्पोरो मेगास्पोरोफिल्स आपको लूजली अरेंज दिखाई दे रही हैं, इसका मतलब वह फीमेल प्लांट होता है। अब हम देखते हैं कि male reproductive structure या मेल कोन जो है वह किस प्रकार का होता है और कैसे बनता है। तो मेल कोन, ये देखिए आप चित्र में भी देख सकते हैं, जो ए फिगर ए है उसमें आप देखेंगे कि मेल कोन में सबसे बीच में एक मेल कोन एक्सिस है। एक तो कोन एक्सिस पाई जाती है और कोन एक्सिस के दोनों तरफ में माइक्रोस्पोरोफिल्स लगी हुई हैं perpendicular to the cone axis. अगर कोन एक्सिस ऐसे है तो माइक्रोस्पोरोफिल्स ऐसे लगी हुई होती हैं। और माइक्रोस्पोरोफिल्स जो लगी हुई हैं उनमें आपको क्या मिलेगा, उनमें माइक्रोस्पोरेंजियाज लगे हुए होते हैं और माइक्रोस्पोरेंजियाज जो होते हैं उनमें माइक्रोस्पोर्स होते हैं। तो इस तरीके से मेल स्ट्रक्चर जो है वो होता है। और मेल स्ट्रक्चर जो मेल कोन है इसमें जो बेस है मेल कोन का उसमें यंग लीव्स पाई जाती हैं और माइक्रोस्पोरोफिल जो हैं, all microsporophylls in the male cone are fertile. कहने का तात्पर्य ये कि जितने भी आपको माइक्रोस्पोरोफिल्स दिखती हैं वो ज़्यादातर फर्टाइल होती हैं, मतलब कि उनमें माइक्रोस्पोरेंजिया पाया जाता है। लेकिन नीचे की जो बेसल हैं, जो बिल्कुल बिल्कुल नीचे वाली होती हैं या बिल्कुल ऊपर वाली जो स्पोरोफिल्स आप देख रहे हो, उनके अंदर स्पोरेंजियाज नहीं पाए जाते। तो अगर स्पोरेंजिया नहीं पाए जाते तो वो फर्टाइल नहीं कहलाती हैं। अब आप देख रहे हैं कि इसके अंदर एल एस कोन का स्ट्रक्चर है, ये एल एस कटा हुआ है, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है कोन का। तो अगर लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन काटते हैं हम तो आपको इसमें क्या क्या दिखाई देता है, कोन की एक्सेस दिखाई देती है, आपको यहाँ पर माइक्रोस्पोरोफिल दिखाई देता है। और माइक्रोस्पोरोफिल जो है उसका एक पर्टिकुलर शेप है और ये ऊपर से यूँ नो, नौकीला सा या कोनिकल सा दिखाई देता है, जिसको हम कहते हैं एपोफाइसिस। आगे बताऊंगी मैं ये। और माइक्रोस्पोरेंजियाज आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं और माइक्रोस्पोरेंजियाज में माइक्रोस्पोर्स पाए जाते हैं। तो इस तरीके का मेल कोन का स्ट्रक्चर आता है। बहुत बार साइकस के अंदर पाइनस, इफेड्रा जो हम जेनराज यहाँ पढ़ेंगे उसमें आप देखेंगे कि सिर्फ डायग्राम वाले क्वेश्चन भी आ जाते हैं। तो डायग्राम वाला अगर क्वेश्चन आता है तो आपको इसमें एल एस कोन की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, इसमें आपको चित्र बनाना पड़ेगा और उसके बारे में अगर डिस्क्रिप्टिव पार्ट भी है तो समझाना भी पड़ेगा। अब आते हैं हम माइक्रोस्पोरोफिल पे। हमने पहले भी देखा कोन क्या है, मेल कोन। तो मेल कोन में कोन एक्सिस है और कोन एक्सिस पे स्टॉक्ड माइक्रोस्पोरोफिल्स दोनों तरफ में लगी हुई होती हैं, जिनमें कुछ बेसल और कुछ अपर एपेक्स पे जो माइक्रोस्पोरोफिल्स पाई जाती हैं वो माइक्रोस्पोरोफिल्स जो हैं फर्टाइल नहीं होती, उसके अलावा सभी माइक्रोस्पोरोफिल्स फर्टाइल होती हैं। स्ट्रक्चर की अगर बात कर रहे हो माइक्रोस्पोरोफिल्स की तो flat leaf like woody brown coloured structure होता है। फ्लैट होता है, लीफ जैसा होता है, वुडी होता है, ब्राउन कलर का स्ट्रक्चर होता है ये, जिसमें बेस जो है, देखिए आप, बेस नैरो होता है और एपेक्स जो है वह पॉइंटेड एक्सपेंडेड सी होती है। तो अपर एक्सपेंडेड पोर्शन जो है वो पॉइंटेड होती है और इसको कहते हैं एपोफाइसिस। ये हमने यहाँ बता भी रखा है, एपोफाइसिस इसे कहा जाता है। और जो नैरो बेस होता है वह अटैच होता है कोन एक्सिस से जाकर। अब हर एक अगर माइक्रोस्पोरोफिल की हम बात करते हैं तो उसके दो सरफेस होते हैं, एक होता है अडैक्शियल सरफेस और दूसरा होता है अबैक्शियल सरफेस। तो जो अडैक्शियल सरफेस है उसे अपर सरफेस कहा जाता है और जो अबैक्शियल सरफेस है उसको लोअर सरफेस कहा जाता है। तो अबैक्शियल जो सरफ अडैक्शियल जो सरफेस है, मतलब अपर वाला जो सरफेस है, उस पर आपको एक रिज लाइक प्रोजेक्शन सा मिलता है। अगर हम ड्रॉ करना चाहें तो इस प्रकार से हम ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे ये मान लीजिए अगर आपका आ, ये है, आपका माइक्रोस्पोरोफिल का स्ट्रक्चर है, तो ये तो एपोफाइसिस वाला रीज़न हो गया ऊपर, और यहाँ पर एक आपको रिज टाइप से दिखाई देता है, इसमें बन नहीं रहा ढंग से। इस तरीके से रिज शेप्ड स्ट्रक्चर जो है वो आपको यहाँ पर मिडिल पोर्शन में दिखाई देता है। अब अगर हम और ये तो हुआ अडैक्शियल में, एक तो एपोफाइसिस और दूसरा रिज शेप्ड प्रोजेक्शंस आपको दिखते हैं मिडिल पोर्शन में। अब अगर हम अबैक्शियल सरफेस की बात करते हैं, अबैक्शियल सरफेस की अगर हम बात करते हैं तो आपको बहुत सारे स्पोरेंजियाज दिखाई देते हैं मिड रीजन में, ग्रुप ऑफ थ्री टू फाइव, तीन से पाँच में। आप ये देखिए तीन से पाँच के ग्रुप में ये आपको स्पोरेंजियाज यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। और जब ये ग्रुप में नज़र आते हैं स्पोरेंजियाज, तब उस, उस ग्रुप को हम कहते हैं सोरस। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है सोरस किसे कहते हैं, तो ग्रुप ऑफ स्पोरेंजिया जो है उसको हम सोरस कहते हैं। और इन जो, जो ये ग्रुप्स आपको दिखाई दे रहे हैं, इन सब के बीच में आप देखोगे हेयरी स्ट्रक्चर्स भी हैं, ये हेयर्स भी यहाँ पर मौजूद होते हैं बीच बीच में। और ये सोरस स्ट्रक्चर है जिसमें कि ग्रुप है थ्री से फाइव स्पोरेंजियाज का ग्रुप आपको दिखाई देता है। अब अगर इस स्पोरोफिल का टीएस काटा जाए, तो टीएस अगर हम काटते हैं इसका, तो आप देखिए कि इस तरीके का स्ट्रक्चर आपको दिखता है। अब एक्शियल सरफेस अगर आप देखते हैं तो बहुत सारे स्पोरेंजियाज हैं और वो स्पोरेंजिया सैक लाइक हैं। ये जो स्पोरेंजियाज लटक रहे हैं, लटकते हुए जो स्पोरेंजिया जो आपको दिखाई दे रहे हैं, सैक लाइक स्पोरेंजियाज हैं। और इनमें आपको फाइव सिक्स लेयर्ड स्ट्रक्चर ये आप उसको कह सकते हैं, ओवल शेप के हैं, पाँच से छः लेयर आपको इसमें दिखाई देती हैं। आउटर जो थिक सरफेस है वह एपिडर्मिस कहलाता है, फिर मिडिल जोन है वह thin walled structure, thin walled cell की बनी हुई है, और जो बिल्कुल अंदर जो जोन है वॉल की उसको टैपिटम लेयर कहा जाता है, जो कि नरिशमेंट प्रोवाइड करती है प्लांट माइक्रोस्पोरेंजिया के स्पोर्स को। तो टीएस में कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर देखने में आता है। और म्यूसिलेजिनस डक्ट्स जो हैं वह भी आपको माइक्रोस्पोरोफिल्स पे दिखाई देती हैं। तो अगर एक बार समराइज़ करना चाहें तो हमने क्या पढ़ा, मेल कोन पढ़ा। मेल कोन किससे बना हुआ है, माइक्रोस्पोरोफिल से बना हुआ है। और माइक्रोस्पोरोफिल जो है, हर एक माइक्रोस्पोरोफिल पे क्या प्रेजेंट है, सोरस प्रेजेंट है। कहाँ पर प्रेजेंट है ये, अबैक्शियल साइड या लोअर साइड पे प्रेजेंट है। और हर एक सोरस किसका बना हुआ है, तीन से पाँच स्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोरेंजियाज का बना हुआ है। और हर एक माइक्रोस्पोरेंजिया में बहुत सारे माइक्रोस्पोर्स पाए जाते हैं। तो अब आते हैं माइक्रोस्पोर पे कि हर एक माइक्रोस्पोरेंजियाज में जो बहुत सारे स्पोर्स पाए जाते हैं, माइक्रोस्पोर जो है इसको पोलन ग्रेन भी कहा जाता है। पोलन ग्रेन का मतलब है माइक्रोस्पोर से। कैसा होता है, राउंड स्ट्रक्चर है, यूनिसेलुलर होता है, एक ही सेल का बना हुआ है, यूनी न्यूक्लिएटेड भी है। आप देख सकते हो एक ही न्यूक्लियस इसमें आपको दिखाई दे रहा है। दो वॉल स्ट्रक्चर है, टू वॉल स्ट्रक्चर है, आउटर एक्साइन और इनर इंटाइन आपको इसमें दिखाई देती है। और साइटोप्लाज्म जो है वह सराउंड करता है सेंट्रली लोकेटेड न्यूक्लियस को। आप देखिए ये साइटोप्लाज्म है, ये न्यूक्लियस को सराउंड कर रहा है और एक लार्ज वैक्यूल भी प्रेजेंट है। तो इस प्रकार का जो स्ट्रक्चर है माइक्रोस्पोर का, यूनिन्यूक्लिएटेड यूनिसेलुलर राउंड स्ट्रक्चर है और विद इंटाइन, एक्साइन एंड इंटाइन और एक लार्ज वैक्यूल उसके बीच में प्रेजेंट होता है। अब आते हैं हम डेवलपमेंट ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम पे कि ये जो माइक्रोस्पोरेंजियम आप देख रहे हो, ये माइक्रोस्पोरेंजियम बना कैसे, डेवलपमेंट इसका किस प्रकार से होता है। तो इसका डेवलपमेंट जो है वह यूस्पोरेंजिएट टाइप है। बहुत बार ये भी छोटे प्रश्नों में पूछा जाता है कि किस प्रकार का डेवलपमेंट पाया जाता है। तो यूस्पोरेंजिएट टाइप ऑफ डेवलपमेंट है। यूस्पोरेंजिएट से मतलब है ग्रुप ऑफ इनिशियल से बनना। यूस्पोरेंजिएट का मतलब होता है ग्रुप ऑफ इनिशियल से फॉर्म होना। तो डेवलपमेंट जो स्टार्ट होएगा यहाँ पर वह हाइपोडर्मल जो सेल्स हैं उन हाइपोडर्मल सेल्स में कुछ स्पोरेंजियल इनिशियल्स बन जाते हैं और वो जो स्पोरेंजियल इनिशियल सेल्स हैं वह डिवाइड करते हैं पेरीक्लाइनली। पेरीक्लाइनली मतलब वॉल से पैरेलल डिवाइड करते हैं और वॉल से पैरेलल वो जब डिवाइड करते हैं तो प्राइमरी वॉल सेल्स बनाते हैं और inner sporogenous cell, primary sporogenous cell बनाते हैं। ये देखिए प्राइमरी वॉल सेल बन रहा है और अंदर की तरफ में प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल फॉर्म होता है, क्योंकि डिवीजन कैसा है, पेरीक्लाइनल। अगर ये वॉल है तो डिवीजन इस प्रकार से होगा, इस प्रकार से होगा, इसका मतलब यहाँ भी कोई सेल बनेगा और यहाँ भी कोई सेल बनेगा। और ये जो सेल दो बन रहे हैं ये प्राइमरी वॉल सेल है, ये प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल है। अब प्राइमरी वॉल सेल जो है वापस से डिवाइड होगा, पेरीक्लाइनली भी डिवाइड होगा, एंटीक्लाइनली भी डिवाइड होगा और पाँच से सात सेल थिक वॉल दे देगा स्पोरेंजियम की। और ये पूरी वॉल यहाँ प्रिपेयर हो जाएगी, मतलब पेरीक्लाइनली मतलब ऐसे भी डिवीजन होगा इसमें और ऐसे भी एंटीक्लाइनली भी डिवीजन होगा और पाँच से सात लेयर की वॉल ये फॉर्म कर देगा। अंदर अब जो प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल्स हैं वो भी डिवाइड होंगे और डिवीजन होने से वो दे देंगे माइक्रोस्पोर मदर सेल। आप देखिए यहाँ पर माइक्रोस्पोर मदर सेल है ये और ये बाहर की तरफ में इसके स्पोरेंजियल वॉल है और बिल्कुल अंदर वाली वॉल जो है वो टेपिटम कहलाती है, जो कि एक नरिशिंग लेयर है, जो कि पोषण प्रदान करती है किसको, माइक्रोस्पोर्स को। तो फर्दर डिवीजन जब होगा स्पोरोजिनस सेल्स का तो वो डेवलप करेंगे microspore mother cell. Microspore mother cell जो हैं उनके अंदर मियोसिस होगा और मियोसिस होने से वह हैप्लॉइड स्पोर्स बना लेंगे और हैप्लॉइड स्पोर्स जो हैं वह माइक्रोस्पोर्स कहलाते हैं या पोलन ग्रेन्स कहलाते हैं, जो कि टेट्राहेड्रली अरेंज्ड होंगे। ये देखिए आप इसमें माइक्रोस्पोर्स, ये वॉल लेयर्स हो गई बहुत सारी और ये माइक्रोस्पोर्स बन गए जो कि हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है, जो कि माइक्रोस्पोर मदर सेल डिप्लॉइड था और उससे मियोसिस होने के कारण हैप्लॉइड माइक्रोस्पोर्स यहाँ पर फॉर्म हो गए हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो कि मेल कोन किस प्रकार से बना, मेल कोन में किस प्रकार से कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर में माइक्रोस्पोरोफिल्स लगे, माइक्रोस्पोरोफिल में किस प्रकार से लोअर सरफेस पे आपको माइक्रोस्पोरेंजिया दिखते हैं और माइक्रोस्पोरेंजिया जो हैं वो भी ग्रुप्स में दिखते हैं और इस प्रकार के ग्रुप को हम सोरस कहते हैं, जहाँ तीन से पाँच माइक्रोस्पोरेंजिया एक साथ लगे हुए होते हैं। माइक्रोस्पोरेंजिया में माइक्रोस्पोर्स पाए जाते हैं और माइक्रोस्पोरेंजिया जो है वह किस प्रकार से डेवलपमेंट उसका होता है वह है यूस्पोरेंजिएट टाइप ऑफ डेवलपमेंट, जहाँ पर ग्रुप ऑफ इनिशियल्स से डेवलपमेंट होता है और माइक्रोस्पोर्स फॉर्म हो जाते हैं। तो आशा करती हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा, सारी चीज़ें इसमें समझ में आई होंगी। बुक से भी पढ़िए आप, और अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती आप पूछ भी सकते हैं मुझसे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियोस देखिए, क्योंकि हम काफ़ी सारा सिलेबस इससे कवर कर चुके हैं और आगे आने वाले वक्त में भी अगर महाविद्यालय नहीं खुलता है तो हमें इसी के सहारे अपना सिलेबस करना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।